Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं CYIENT DLM का जो रिजल्ट है Q4 का, वो यहाँ पे कंपनी की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है। अब यहाँ पे जो Q4 के रिजल्ट हैं वो यहाँ पे कैसे रहे हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख लेते हैं। ये जो वैल्यू दी गई है मिलियंस में दी गई है, इसको हम करोड़ में कन्वर्ट कर लेंगे। और यहाँ पे आते हैं सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना यहाँ पे जनरेट हुआ है। तो टोटल जो इनकम हुआ है वो यहाँ पे देख सकते हो सैंतीस सौ एक करोड़ के आस, सॉरी तीन सौ सत्तर करोड़ के आसपास जनरेट हुआ है। लास्ट क्वार्टर क्या था यहाँ पे 330 करोड़ के आसपास ये जो रेवेन्यू है वो जनरेट हुआ था। लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में दो सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे जनरेट हुआ था। अब यहाँ पे खर्चे इसके कितने आए हैं वो भी यहाँ पे देखना बहुत जरूरी हो जाता है। तीन सौ उनतालीस करोड़ के आसपास यहाँ पे इस क्वार्टर खर्चे आए हैं। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे 305 करोड़ आए थे और लास्ट ईयर यहाँ पे दो सौ अंठावन करोड़ आए थे। तो रेवेन्यू में भी यहाँ पे जंप है, तो यहाँ पे खर्चे तो बढ़ने ही हैं। अब मेन मुद्दे की बात आती है कि यहाँ पे जो खर्चे आने के बाद जो प्रॉफिट है, खर्चे काटने के बाद जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे कितना आया है, तो वो चीज़ें भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो प्रॉफिट बचा है, net profit for the period three and four, वो यहाँ पे 22 करोड़ के आसपास, यहाँ पे 22.7 करोड़ के आसपास बचा है, जबकि लास्ट क्वार्टर यहाँ पे 18.4 करोड़ था और लास्ट ईयर यहाँ पे 12.5 करोड़ था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बढ़ा और ईयर ऑन ईयर तो यहाँ पे अच्छा खासा जंप दिखाई पड़ रहा है। तो ये चीजें यहाँ पे अच्छी हैं। तो रिजल्ट कंपनी के शानदार थे यहाँ पे, नो डाउट अच्छे रिजल्ट कंपनी ने पेश किया है। और स्टॉक प्राइस में क्या एक्शन होगा वो यहाँ पे मार्केट डिसाइड करेगा कि मार्केट कितना एक्सपेक्ट किया था और किस हिसाब से यहाँ पे मार्केट इस रिजल्ट को यहाँ पे ले रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए बने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।